हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ फाहद जमान और आप देख रहे हैं इन्फो उर्दू चैनल आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने जा रहा हूँ कि आप अपने सैमसंग मुबाइल का सौफ़ेर कैसे इंस्टाल कर सकते हैं जी हाँ अगर आपके मुबाइल में कोई प्रॉब्लम आ गई है तो बजार भी तो दिखाना ही है क्यों नहीं से हम हुद से ठीक करने की कोशिश करें तो आज की वीडियो इसी के बारे में है आप अपने सैमसंग मुबाइल को फ्लेश या सौफ़ेर कैसे इंस्टाल कर सकते है हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो शुरू करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें जो के बिलकुल फ्री है क्योंकि इस पर मैं कम्प्यूटर, इंटरनेट, मुबाइ सब्सक्राइब के बटन के साथ एक बैल दिखाई देगी उस पर भी आप क्लिक कर दें तो आपको मेरी सबी निव वीडियो के नोटिफकेशन भी मिलते रहेंगे तो चले शुरू करते हैं सबसे पहले अपने कम्प्यूटर में सैमसंग यूएस्बी ड्राइवर को इंस्ट डाउनलोड करने के बाद आप इसको इंस्टाल कर लें इसके बाद आप ओडियन्स साफ्टियर को भी डाउनलोड करें इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा याँ आप इसे गूगल से असानी से डाउनलोड कर सकते हैं याद रखें अपने मुबाइल से फिक्स यां कुंटेक्ट्स वगएरा सेव कर लें क्योंकि इसके बाद सब कुछ डिलीट हो जाएगा इसके बाद आपको सॉप्टेर की फाइल को डौनलोड करना है जिसको फर्म वेर भी कहते हैं इसके लिए आप सेमोबाइल डॉट काम वेबसाइट को ओपन करें और जोइन पर क्लिक करें और जोइन पर क्लिक करके इसमें अपना अकॉंट मना ले ये बहुत ही असान है बस आपको अपना नेम, इमेल आईडी और पासवर्ट वगरा देना है उसके बाद आपको इमेल आईडी में वेरिफकेशन इमेल आईगी उससे आपने इसको वेरिफाई कर लेना है ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे आप किसी फेस्बुक वगरा की आईडी बनाते हैं मैंने पहले से अकाउंट बनाया हुआ है मैं यहां से लोग इन कर लेता हूँ इसके बाद फर्म वेर में जाएं और यहां अपने मुबाईल का मॉडल लिखें आप अपने मुबाईल का मॉडल देखने के लिए सेटिंग्स में जाएं आप बाउट डिवाइस में जाएं और यहां मॉडल नंबर आप देख सकते हैं या आप अपने मूबाइल की बैटरी निकाल कर वहाँ पर भी मूबाइल का मॉडल देख सकते हैं इसके बाद यहाँ पर मॉडल लिखें और सर्च करें आपको काफी सारे फर्मवेर शो होंगे आप इन में से कोई भी डॉनलोड कर सकते हैं लेकिन मैं आपको यही कहूंगा कि आप सबसे लेटेस्ट वाले को डॉनलोड करें और जुरूरी नहीं कि आपको अपनी कंट्री का ही डॉनलोड करना है आप किसी भी कंट्री का लेटेस्ट डॉनलोड कर सकते हैं तो मैं यहाँ सबसे लेटस्ट वाले पर क्लिक करता हूँ इसके बाद रेगुलर डॉनलोड पर क्लिक करें फिर डॉनलोड पर क्लिक करें इसके बाद 10 सेकंड का एड शो होगा जैसे ही एड हतम हो आप इसको डॉनलोड कर सकते हैं डॉनलोड करने के बाद आप इसको एक्स्ट्रैक्ट या अंजिप कर लें नेक्स्ट टैप है अपने मुबाइल को आफ करें और डॉनलोड मूड में जाएं डॉनलोड मूड में जाने के लिए वालियम डॉन बटन, हॉम बटन और पावर बटन को एक साथ प्रेस करके रखें जब इस तरह की स्क्रीन आये तो बटन छोड़ दें और वालियम अपके बटन को प्रेस करें इसके बाद आप अपने मुबाइल को डाटा केबल की मदद से आपने कंप्यूटर के साथ अटेच करें जब आप मुबाइल अटेच करेंगे तो आपको ओर्डियन में एडिट लिखा शो होगा इसके बाद एपी पर क्लिक करें और जो फर्मवेर की फाइल डौन लोड़ की थी उसको ओपन करें और इसके बाद स्टार्ट पर क्लिक करें तो प्रसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी याद रखें प्रसेसिंग के दुरान आपकी लाइट आफ नहीं होनी चाहिए मतलब ये के कम्प्यूटर बंद ही हो और ना ही मुबाइल को डैटा केबल से उतारें यहाँ पर 3-4 मिन लगेंगे तो जैसे ही ये प्रसेस कंप्लीट होगा आपको मैसी शो होगा पास इसके बाद आप अपने मुबाइल को डैटा केबल से उतार लें यहां पर कुछ टिप्स बताने जा रहा हूँ फर्स करें पास की जगा फेल लिखा आज है तो क्या करना चाहिए अपडेट सेमसिंग यूएस्बी ड्राइवर को इंस्टाल करें अपने क्म्पूटर को रिस्टार्ट करें और्डियन को एज अड्मिनिस्टेटर ओपन करें कोई भी अच्छी डेटा केबल या उरिजिनल डेटा केबल लगा कर देखें और यूएस्बी पोर्ट को चेंज करें फर्मवेर को फिट से डॉनलोट करें और याद रखें ये आपके मूबाइल मार्डल से मैच करता हो तो इसकी मदद से आप किसी भी सैमसंग मूबाइल का साफ्ट वेर असानी से इंस्टाल कर सकते हैं तो मैं अमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी ऐसी और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि आपको हमारे न्यू वीडियो को नोटिफकेशन मिलते रहें वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें अगर कोई क्वेस्चन हो तो कमेंट्स में पूछें मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में तब तक के लिए खुदा हाफिज